बंदाउं चरण सरोज गुरू मुदमंडल आगार जहीं सेवत नरहोत हैं भवसागर के पाओ साहिब जग में महान है मेरा साहिब जग में महान है तेरे चरणों में मेरी जान है मेरा साहिब सत्य समान है मैं बंदगी साहिब की करूँ मेरा साहिब ही भगवान है साहिब जग में महान है साहिब बंदगी साहिब बंदगी साहिब बंदगी साहिब मेरा साहिब बंदगी बोला भो क्या है शकॲाथ ने माफी की अरजी भी नहीं दी कह बहिर अगर आप एंधनस को छोड़ कर चले जाए एंधनस में रहते थे अगर आप इसे छोड़ के चले जाएँगे आपका मृति पर लगा माफो जाएगा Spain ने कहा फिर मैं कभी भी नहीं मरूँगा जजो भी का ये तो बड़ी बेकूफी वाली बात है हम ऐसा नहीं कहरें कम से कम अभी आपको हम मुत की सजार नहीं देंगे अगर आप एंधिन्स को शोड करके चले जाएं शुक्रात नहीं कहा नहीं मरना तो है कभी नहीं कभी क्योंकि मैं गलत तो कुछ कह नहीं रहा हूँ अगर आपकी निगाह में गलत हूँ मुझे फांसी दे दो मुझे इसकी कोई चिंता नहीं है पर मैं एंधिन्स छोड करके नहीं चला जाओंगा फिर उन्होंने का एक और चीज है की ज़सा कुछ कुछ तुम कह रहे हूं यह मत को तो तुम्में फांसी नहीं कोमादू है क्वांकि फर्मात्मा ने जो मुझे 然后 डिया आ इन्सान में बांटने के लिए वो तो मुझे बांटनी है अगर मैं नहीं बांटूंगा फर्मात्मा का दोशी बन जाऊँगा मैं इश्वर के दर्वार में दोशी नहीं बनना चाहता हूँ यहां चाहे आप मुझे मौत की सज़ाद हो चाहे कुछ भी दो पर मैं यह नहीं कर सकूँगा आप इवार आगर शुक्राद को जहर प्ला करके मौत की सज़ादी गई थी शुक्राद ने वक्ति तोड़ पर कुछ भी ऐसा नहीं किया था हमें समाज को चिंदन करना होगा कि कालंतर से युग युगंतर से इसका मतलब धार्मिक पाखंड हैं उस पर चिंदन करना होगा सहच बहुत से चिंदन करना होगा आपको सुनकर हैरान की होगी देश के खरीब साथ आठ क्रोड लोग नियर अबाट दस क्रोड लोग परमात्मा के नाम पर चल कपट थगी दोखा करके रोटी का रहे इसलिए अच्छा एक महाप्रिश उस तरह इशारा करता है कभी तरह ने इशारा कर दिया परना में सामने है बावन बार उन्हें महुत की सजाम ली वो बावन कसनी के नाम से जाना जाता है अगर एक महात्मा का विरोध नहीं हो रहा है और बहुती भक्ति को नहीं समझा कुछ लोग अंतर साधनाएं करते हैं ब्रह्मन करते हैं यह अध्यात्मे शक्ति है यह नहीं अध्यात्मे शक्ति अध्यात्मे शक्तियों के विशे में लोग भ्रह्म में हैं अध्यात्मे शक्ति कोन सी है कुछ लोग गुप तोकर के कहीं परकट हो जाता है तो कहते हैं यह अध्यात में शक्ति है जो बोला वो भी आगया बोलने लगया कहा है यह अध्यात में शक्ति है नहीं नहीं यह तो सहबा है कि हमारे शरील की शक्ति है आपके अंदर असीम शक्ति भरी पर यह अध्यात में शक्ति तो आपके चेतना के अंदर, आपके आत्मा के अंदर, आपके सुर्थी के अंदर है, वो है, आपके आत्मा के हूंपर माया और काल पुरुष की कई आवरण है, जब तक ये आवरण नहीं हड़ते हैं, अध्यात में शक्ति ही तो दभी हुई है, आत्में शक्तियां कैसे जगेगी, यह आत्में शक्तियां किसी योग से नहीं जगने वाली है, हाई हम देखते हैं, इसका मतलब है, एक अदद गुरू आपको पूरे रूप से बदल देता है, उसके पास यह ताकत है, गुरु पारस, गुरु परस है, गुरु अम्रित की कान शिष्टी है जो गुरु मिले तो भी सस्ता जान मुलूप से गुरु जिसने एक सद्गु आपको दिक्षा देता है तीन चीजें आपके अंदर भर देगा वो अगर ये तीन चीजें आपके अंदर नहीं आई है तो आप खालिए आप पहले अपने को गुरु धारण करने के बाद आपके अंदर बदलाब नहीं आया है अगर आप वैसे ही हैं तो फिर आप सोचें कि आप भटक रहे हैं आपने कहीं सभी ठीकाने का गुरु नहीं धारण किया एक सद्गु जब भी दिक्षा देता है तो सादक को तीन चीज ठोक में देता है नाम की प्राप्ति के बाद जब आपको दुनिया और किसम की लगने लग जाए तो समझे कि आपकी चुनरी और रंग डारी है सद्गुर मोर रंग रहे चुनर बोरी रंग डारी अगर नाम लेने के बाद में आपके अंदर प्रासंग बदला भी नहीं हुआ है आप जैसे जहांके आपके अंदर अगर यह तीन चीज़े नहीं आई है तो आप समझना कि आपके आत्मा को जगाए नहीं गया है आप भ्रह्म में हैं सबसे पहले माया का नशा एक सद्ग्रु आपके अंदर से उतार देता है और आपको इंटलियेंच बना देगा दूसरी चीज एक आपको इतना चैतन कर देगा चैतन किस से करता है अपनी रुहानी ताकर से चैतन करता है जब आप चैतन हो जाएंगे तो आप में बदलाव क्या आएगा देखिए सबसे पहले आपके अंदर के विकार आपको समझ भी आने लगेंगे अगर आप नाम प्राप्त करके पाप गुरू की जबरुत पड़ी बाकी अध्यन करना है बाकी चीजें करना है वो तो आप अपने अंदों से भी कर सकते हैं लेकिन वस्तव अमोलक देह में सत्गुरु दीन सुरत सहदानी जिस समय ये ताकत आपके अंदर आजाएगी आपको रोशन कर देता है गुरू काहा को हंसा कर दीना जब आप में ये अध्यात्म शक्तियों का संचार होने लग जाता है आप वेक अप हो जाते हैं आप पूर शैतन हो जाते हैं आपको नदर आने लगेगा अपने अंदर का पूरा जगरा आपको समझ में आने लगेगा मन और माया का खेल आपको दिखाई देने लेगेंगे काम करोद लोग मोई एंकार काट पला धंसा कर दीना ऐसे ही नहीं आप किसी भी पाप कर्म को तब नहीं कर सकते हैं गुरू के बिना ये हिर्दय शुद्ध भी नहीं हो सकता है चाहे कोई करो लो प्रयास को नहीं करें क्योंकि गुरू अध्यात्मी शक्तिदारा ये सब काम पल भर में कर देता है कोट ही जन्म का अपंत साय गुरू पल में दिया लगा है सद्गुर मौरा सूर्मा कसके मारा बांड नाम अकेला रह गया पाया पद नर्माड मन अगर आपका गुलाम नहीं हुआ तो फिर गुरू ने दिया क्या गुरू मन को एक दारे में कस देता है एक सद्गुर आपके पास बड़ी अध्यात में शक्तिया पहुचा देता है ट्रंस्मिट कर देता है अपनी अध्यात में शक्ति के दोरा तबी तो सद्गुर की महमा इतनी कह दी गुरू गोबिन दोनों खड़े काके लागों पाए बहरा हारी गुरू आपनी गोबिन दिया रख दसाए कबर हर के रूर है गुर की शरनी जाए कहे कभिर गुर रूर्ते प्रभनी हूसा है यहाँ प्रासंगित्ण गुर की शक्ति की बढ़ लिये है वो कह रहे है गुरु पार ERAS साहिब वाणी में कह रहे हैं गुरु पारस है, गुरु अमिलित की खान शिष्ट ये जो गुरु मिले तो भी सस्ता जान जब गुरु आपकी आत्मा को अपनी सुर्ती का सपर्ष देता है तो काग पलट धंसा कर दिना पारस में और संत में तो बलो अंत्रो जान वो लोहा कंचन करे, वो कर ले आप समान ये अध्यात में शक्ती दूसरी ये गुरु देता है जब ये शक्ती आजाती है, मन आपका मुरीद हो जाएगा फूरी क्रियाओं में बदलावा जाएगा पाप कर्म, आप चाहकर भी नहीं कर पाएगे ठगी, आप चाहकर भी नहीं कर पाएगे गुरु का आप में स्मंदन आपके साथ जब हो गया तो आप बदल जाएगे, आप वो नहीं रहेंगे तभी तो कविट साथ अपनी वारी में कह रहे है जब मैं था तो गुरू नहीं अब गुरू हैं मैं नहीं प्रेम के लिए अतिसा करी तामी दूई नहीं समाया इसलिए भाई यह चेक करना आपने आपको कोई बच्चा कहता है बहुत अच्छा हूं पढ़ने में इसी तरह अगर आप अपने को जहां कियेगा अगर आप में बदलाब नहीं आपकी आत्मां चेतन नहीं हुए तो यही तो एक आलोकिक चीजें इसी करन्ट से वानियों में साहिब ने गुरू के महातम को अत्यंत उंचा दर्जा दिया गुरु हैं बड़े गॉबिन्द से मन में देख बिचाओ हरी सुम्रेश सो वार हैं गुरु सुम्रेश सो पार कबरा हरी के रूटे गुर्की शैनी जाए कहे कभीर गुर्की रूटे हरी नहीं होतसा है दूसरी थाकत रहा है आप में एक बहुत बड़ा बदलाव बदलाव इतना देदेगा कि आप अपनी पुरानी इस्तिक को तोलेंगे और देखेंगे तो आपको लगेगा परण बेकुम था बड़ा बेकुम था मेरे कर्म भी शुब नहीं थे मेरा आश्टन भी शुब नहीं था लेकिन जो बर्तमान में तोलेंगे आप तो आपको लगेगा जमीन आश्मान कांतर बस इतना सांतर लगेगा काग पलट हंसा कर दीना और कलट न लागी बेर यानि कविड सब करें टाइम भी नहीं लगाएगा ना रब में तीरतां डिटिया ना रोजा नमाजे बुले शानु मुर्शिद बिलिया अंदरो रब लगाया ये सब काम पल भर भी करता है कोड़ी जन्म का पंसता गर पल में दिया लगाएगा ये अध्यात में शक्ति आपके अंदर गुरु संचारित करता है आपके आत्मा वेक अप हो जाती है जब ये हो जाती है अंदर के पूरे शत्रों का खेल समझ में आने लगता है मन बुदीचे तेंकार पकड़ में आने लगते है काम करोद लोग मोह हैंकार कश जाते हैं रहते हुए भी आप पर परभावित नहीं होते है बस आपको परज़र्व कर दिया गुरु ने वैसा ही परज़र्व कर दिया नाम देने के साथ जैसे आज बैग्यानिक युग में आप देखिए सीड को जो हाईप्रिड सीड है उसको पहले ही परज़र्व कर दिया गया है ऐसा परज़र्व कर दिया गया है कि उसको जब वंकृत होता है उस पर कीड़े नहीं लगते है उसमें कीड़े नहीं लगते है उसको परज़र्व किया गुरू आपकी आत्मा को जन्वान से दिआ गुरू तभीतो आप इतने बदल जाएंगे कि जब मैं था तो गुर५ नहीं आप भस अब गुरू है मैं ना है मैं का वजूद जो बड़ा खतरनाख है ये मैं क्या था करे अब मैं ना है इस एक शब्द के उपर पूरा अध्यात्म गोम जाएगा जब मैं था हूँ ये मैं क्या था तो गुरुने किह रहे हैं मेरि हुकुमत थी इस वजूद के अंदर शरीर के अंदर ये मैं क्या है ये मैं है अन्तहकरण ये मैं क्या है मन बुदी चिते हैं काओ कहते हैं मैं को मिटा तो कुछ लोग मैं बोलना शुरू कर बंद कर देते हैं उसकी जगे हम बोलने लगते हैं कहते हैं मैं नहीं बोलना वो नहीं मेरे भाईयों, ये मैं बड़ी खतरनाग है, इस मैं को मिटाना तु मैंनु मार मुकाम बन दिया, इस मैं को मिटाना इतने आसान नहीं है, ये मैं सिर्फ एक शब्द नहीं है, मैं, ये मैं हैं अंताकर्ण, मन, बुधी, चित, हैंकार, काम, क्लोद, लोग, मोह, हैंक जगत को, जगत के अस्तक्त को सही और साकार दर्शा रही है, ये इंडिविजिलिटी में ही बंदन है, इस में पूरा वर्चस्थ किसका है, इस में वर्चस्थ मन का है, बुधी का है, चित, हैंकार का है, काम, क्लोद, लोग, मोह का है, इनका समोही मैं कहलाता है, इसी में ज समय घुलने लग जाती है क्योंकि जब गुरू का अस्तत्व आ जाता है तो ये पूरी इंडिविजिलिटी कामी नहीं करती है ये गुलाम बन जाती है मन पूरा समझ में आने लगता है जो मन दुनिया को नास नशा रहा है मन आपका गुलाम हो जाएगा बस ऐसी लगाम गुर्व आपके मन पर लगा देता है उसके बाद असर ये होगा दुनिया के सबी पदार्थ निरस लगेंगे संसार के किसी भी चीज़ में आपकी रूची नहीं लगेगी मन आपको ठीक ठीक से समझ में आने लगेगा और आप चाहकर भी कोई गलत काम नहीं कर पाए सोचे कि अब गुरू का इस पंदन आपके आत्मा पर हो चुका है अब आप में बदलाव आ गया इसी पाइंट पर साथ करें जब मैं था तो गुरू नहीं अब गुरू है मैं ना है प्रेम गली अतिसाकरी ताम ये दूई नहीं समाए तब क्या आप गुरू है गुरू कैसा तीसरी पाइंट ये ही देता है गुरू आपको 24 गंटे लगेगा मेरे साथ एक सजीव टाकत रह रही है अब वो है गुरू इन सब का संचालन करने लगती है वो ताकत तब पहले हिर्दे का संचालन कौन कर रहा था मन कर रहा था मन बड़ा खतरनाक है मैंने मन पर बहुत कुछ बोला है मन ही आहे काल कराला जीव नचाल करे बेहला जीव के संग मन काल को वासा अग्यानी नर गह विश्वासा सौभावे किस मन का उज्ञान संसाथ के पतावतों की तरफ है मन और मारा एक है मन का हमेशा गठ बननने माया के साथ में इंद्रियों के साथ में ये गुते हुए हैं मिले जुले हुए हैं एक संभाव चलते ही हैं एक ही डगर पर चलते हैं इसलिए जिस दिन गुरू की ताकत आजाती है आपके पास में तीसरी शक्ती ये मिल जाती है तीसरी चीज गुरू ये दे देता है आपको 24 गंटे लगेगा एक महाप्रिग्य शेतन शक्ती मेरे साथ हैं आपको कुछ भी करना नहीं पड़ेगा इसलिए साहिब ने इस बात को कहा सहज मार्ग संतों सहज समाद भली इसलिए इसको कह दिया सहज मार्ग आपके साथ में ये सहभाविक शक्तियां काम करने लगेगी आपके साथ में ये दिबताक्तें काम करने लगेगी और आप परम रोशन और चेतन हो जाएंगे चाहा कर भी आप बुरा करूं नहीं कर पाएंगे आपको ये पूरी दुनिया पागल सी लगने लगेगी इसी जगह पर फिर कह रहे हैं गुरु बनेहरे शुद्धना होई कोट इन्भांद करे जो कोई कितनी भी बड़ी विद्याओं की हम प्राप्ति कर लें मैंने पहले भी कहा है पेशे से मैं एक अध्यापक्वी हूँ मैं शुक्षा के खिलाब कहीं भी नहीं हूँ एजूकेशिन इसेंशल नहीं है एवरी फिड़ आप दॉलाइफ जीवन के हर चेतर में शिक्षा का मैट नहीं है हम शिक्षा के मैट नहीं कुछ नकार नहीं रहे इस बाहरी शिक्षा के द्वारा हम अपनी अंतागर्ण की शुद्धी किसी कीमत में नहीं कर सकते हैं क्यों कि जब हम देखते हैं बड़े बड़े विद्मान शिक्षित लोग ऐसे ऐसे घिर्णित कर रहे हैं इसका मतलब है ये शिक्षा हमारी बुद्धी में प्रकाश नहीं कर सकती ये शिक्षा हमारी आत्मा में प्रकाश नहीं कर सकती है ये शिक्षा हमारी आत्मा को चैतन नहीं कर सकती है हाँ ये शिक्षा हमें काम देती है वैसा ही काम देती है अंदेरे में जैसे हम बत्ती लेकर जा रहे हैं तो हम कुछ देखते हैं बत्ती की साहता से लेकिन अगर हम अंडे हैं तो बत्ती हमें कुछ भी दिखाने में सक्षम नहीं है तो इसलिए भौतिक विद्ध्या का भी अपमान नहीं किया जाना चाहिए लेकिन कम से कम हम इतने बड़े-बड़े शास्त्रों को पढ़ करके अगर सोचें कि हमारा अंताकरण शुद्ध हो जाएगा कते ही नहीं हो सकता नाम मिना हिर्दाय, शुद्ध ना होई, कोटिन भांत करें जो कोई बहुत से लोगों ने ये सोच रखा हैं कि ये फार्ट रोज उठकर के करेंगे हमारा दिल साफ हो जाएगा, बहुत से लोगों ने सोचा है ये कता सुन लेंगे, हमारा दिल सफा हो जाएगा हाँ, बताता हूं कैसे, नहीं होने वाला दिल सफा, कैसे हुआ जब हम उसका अनुकरण और अमल करेंगे तब तो कुछ हुआ, यदि आप सोचे कि हम इसको सुन करके हमारा हित हो जाएगा हम उसका अनुकरण नहीं करेंगे, तो हमारा कल्यान हो जाएगा कम से कम यह होने वाला नहीं है, इसकी उंबीद नहीं कीजिएगा हम देखते हैं कथा बाचक लोग इतने इतने दिन्दे कथाएं करते रहते हैं कुछ-कुछ लोग और मुह हमारा उनकी छूट नहीं रही है, वो तो बोल भी रहे हैं वो तो बुद्धी का भी प्रयोग कर रहे हैं, पर उनमें भर्लाव नहीं आ रहा है इसका मतलब है किवल इन चीजों से नहीं, हम उसका अमल करें पर सत्संग की मैमा तो कहीं कहीं है, कहीं कहीं है साथ स्वर्ग अभी बर्गर, धरो तुला एक अंग, ताह सकल मिल नहीं तुले, जा छण लो सत्संग कविट साब ने एक अपिक्ष किया, पोथी पड़ पड़ जग मौा, पंड़त भया न कोई, धाई अक्षत प्रेम के पड़े सु पंड़त होई आईए, तो क्या कविट साब कोई बयंदकार थे, आपिक्ष करने वाले थे, या अलोचक थे, नहीं, उन्हें सत्त को अपने तरीके से सहच करके, बहुत सहच करके बोला, उनकी वानी में बड़ा मिठास है, देखिए, वो खुद कह रहे हैं, कटू बो बोलना कभी भी भी आईए, उनकी वानी कोकिला है, मिठास पे हैं, सतत कर रहे हैं, साबदान कर रहे हैं, अर्थार्थ गुरुत एक बिजनिस है, इससे संभलना, इश्वर में रस्ता बन चुका है, क्योंकि परमात्मा के शेत्र में बिजनिस आसान है, एक तो इसमें लागत को ही नहीं है, आभानी तो हैं है, आई हम देखते हैं, मैंने आप से कहा है, मैं पेशे से एक अध्या पक्त भी हूँ, और मुल दूप से मैं एक सैनिक भी हूँ, चोबीस साल में में फाउज में नोक्री की सुबगार रिटार हुआ हूँ है, और ये सब काम मैं बैसाय के तोर पर नहीं कर र रहा है, क्योंकि इसमें बिजनिस और राजनीती दोनों समाविष्ट हो गई है, मैं जानता हूँ, जो भी महात्मा किसी राजनेते हैं, द्वारा पोशेते हैं, इसका भेशे कभी भी अच्छा नहीं है, इतियास को उठा करके देखें. मेरे साहिब की क्या शान है ो साहिब मेरा, मेरा, साहिब मेरा साइप मेरा, मेरा, साइप मेरा, ओ, साइप मेरा, ओ, साइप मेरा, मेरा, साइप मेरा, ओ, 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 साइप मेर झाल झाल